जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel SK Jobs Gyan में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जिस वैकेंसी के बारे में बात करने वाले हैं वो है डाटा एंट्री ऑपरेटर की वैकेंसी जारी की गई है। तो दोस्तों, ये जो वैकेंसी है ये AIIMS New Delhi के द्वारा जारी की गई है, जिसमें आपकी education qualification tenth plus two pass होनी चाहिए और आपकी जो इसमें एज लिमिट है वो अठारह से पच्चीस साल तक होनी चाहिए। तो दोस्तों, आगे हम आपको वीडियो में इसी के बारे में, इसी का पूरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बताएंगे और आप इसे कैसे अप्लाई कर सकते हैं उसके बारे में भी हम आगे आपको वीडियो में पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल Sk Jobs Gyan को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को दबाएं ताकि आगे भी हम आपके लिए ऐसे ही और नई नई वैकेंसीज़ की डिटेल लेकर आते रहें। तो दोस्तों, ये जो रिक्वायरमेंट है ये AIIMS New Delhi के द्वारा जारी की गई है, जिसमें आपको डाटा एंट्री की पोस्ट जारी की गई है। तो दोस्तों, इसमें जो नंबर ऑफ पोस्ट है वो एक दी गई है। Education qualification tenth plus two pass होनी चाहिए और इसमें आपको दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए मैनेजिंग कंप्यूटर डाटा का, और ड्यूरेशन जो इसकी रहेगी वो अप टू फाइव ईयर्स दी गई है। तो दोस्तों, इसमें जो आपकी सैलरी है वो तेईस हज़ार चार सौ रुपये तक रहेगी और इसमें एज लिमिट अठारह से पच्चीस साल तक दी गई है। तो दोस्तों, इस फॉर्म की जो लास्ट डेट है वो नौ अक्टूबर तक आपने जो है अपना सीवी या रिज्यूम तो आपको इसमें मेल आईडी दी गई है, आपको इस पर सेंड करना पड़ेगा। तो दोस्तों, मेल आईडी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो नोटिफिकेशन है ये उनकी Official Website पर भी उपलब्ध है, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, उसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहाँ से आसानी से वहाँ से इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके रिगार्डिंग अगर आपकी कोई भी क्वारी है तो आप हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर हमसे इसके बारे में पूछ सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।